प्रेंड्स आज मैं आपको पताने जा रही हूं कि शुद्ध देशी घी घट को सटा फट कैसे बनाएं और इस रेश्पी से आप मखन और मठा भी निकाल सकते हैं हेलो फ्रेंड्स मैं हूं शिप्रा सकते ना आप देखाएं मेरा चैनल किचिन रेश्पीस मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और टिंग निंग वाले बेल बटन को दबाना मत भूलिए ताकि मेरे चैनल की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहल है कि देखे फ्रेंड्स मैंने देशी घी बनाने के लिए एक हफ्ते की मलाई को एक खटा कर लिया है और आप हम इसे गैस पे थोड़ा गरम करेंगे ठीक उतना ही चितना की हम दई जमाने के लिए दूद को गरम करते हैं देखे फ्रेंड्स हमने अपने मलाई को गैस पे गरम होने के लिए रख दिया है और इसको हम दो से तीन मिनट के लिए गरम करेंगे और बीच में चम्मच की साइता से भिलाते रहेंगे जिससे नीचे को जलना जाए जैसे यह थोड़ी सी गरम होगी हम गैस की फ्लेम को स्कुट फॉर्म में आएगी वैसी हमें समझ में आ जाएगा खिए मलाई हमाई इस समय जमने के लिए तैयार है हमने इसको चम्मच की साइता से हिलाते हुए गरम कल लिया है और हमाई मलाई जमानी के लिए तैयार है और हम अपनी गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे देखिए फ्रेंट्स अब हम दो ती स्पून तही को अपनी मलाई में डालेंगे जिससे की वो अच्छे से जम जाए और इसको किसी गरम जगा पर जमने के लिए रख देंगे अगर मौसम जादा थंदा है तो आप दही की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं देखिए फ्रेंट्स अब इसमें हम टू टी स्पून दही आड़ करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और अपनी मलाई को हम किसी गर्म जगा पर जमने के लिए रख देंगे 5-6 गंटे के अंदर हमाई मलाई जम जाएगी और उसके बाद हम इसका घी बनाएंगे देखिए फ्रेंड्स मलाई पूरी तरह जम कर तैयार है और आप इसे ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड करेंगे और मक्षम निकाल लेंगे अगर आप इसे फ्रेज में एक गंटे के लिए नहीं रख रहे हैं तो आप इसमें आइस्वीव डालकर भी इसको ब्लेंड कर सकते हैं मैंने इसको एक हंटे के लिए फ्रेज में ठंडा होने के लिए रख दिया था जिससे थोड़ी सी हाड हो गई है और इससे मक्षम अच्छा निकलेगा गे इसकी पुलेट लिया है और मिक्रमाइक म् मक्षम को निकालेगे मलाई से मक्खा निकल के पूरी तरीचे से तैयार है और हमेर से एक चम्मच की साइता से पढ़ाई में परेट लेंगे परेंट्स आप यहां देख सकते हैं कि मक्खन अलग है और मठा अलग हो गया है इस मठे को भी हम यूज कर सकते हैं आप चाहें तो मठे के आलू या मठा जैसे आप पीने में यूज करते हैं या कोई भी डिश जो मठे से आप तयार करना चाहें वो तयार कर सकते हैं बस आपकी मलाई ताजी होनी चाहिए तो मठा टेस्की निकलता है मख्षन पूरी तरीके से निकल के तैयार है और आदे लीटर से जादा मठा मिला है हमें निकाल के इसको हम किसी भी डिश में यूज कर सकते हैं और इसे हम अभी फ्रीजर में रख देंगे और मख्षन को हम गैस पे घरम करेंगे और घी निकालेंगे देखी फ्रेंड्स मैंने मख्षन को गैस पे रख दिया है इसको मैंने फूल फ्रेम पे रखा हुआ है देखिए फ्रेंड्स इस समय घी में अबाल आ चुका है और हम गैस की फ्लेम को स्लो पे कर दिया है और हम इसे स्लो फ्लेम पे पकाएंगे और जैसे हमारा घी तैयार हो जाएगा हम उसे चान देंगे देखिए फ्रेंड्स शुद्र देशी घी बनका तैयार है अब हम इसे किसी भी स्पैट्चला की हैप से चंबच की हैप से और किसी भी स्टेनर की हैप से छार लेंगे देखिए फ्रेंड्स घर का बना हुए शुद्र देशी की तैयार है घर के बने हुए शुद्र की बाती कुछ और होती है इसको आप अपने घर पर ट्राई कीजे मेरे चैनल को लाइक कीजे शेर कीजे सब्सक्राइब कीजे बैल आइकोन को दबाना मत भूलिए तकि आने वाली वीडियो की नियोटिफिकेशन आपको मिलती रहें थैंक यू